9 मार्च को फिल्म इंडस्ट्री ने एक सितारा खोया। मशहूर कॉमेडियन और एक्टर सतीश कौशिक का कार्डियक अरेस्ट की वजह से निधन हुआ। सतीश कौशिक तो चले गए, लेकिन उनकी मौत के मर्डर होने का दावा किया जा रहा है। ये सभी दावे सतीश कौशिक के दोस्त और बिजनेसमैन विकास मालू की पत्नी ने किए हैं। उनका आरोप है कि विकास मालू ने 15 करोड़ के लिए एक्टर का मर्डर किया। मालूम हो, विकास मालू ने दिल्ली स्थित फार्म हाउस पर ही सतीश कौशिक के मौत से पहले एक दिन होली पार्टी अटेंड की थी। सतीश और विकास करीबी दोस्त थे और लंबे समय से एक दूसरे को जानते थे। विकास मालू की पत्नी सानवी मालू के इन सनसनीखेज आरोपों पर अब सतीश कौशिक की पत्नी ने चुप्पी तोड़ी है। उन्होंने एक इंटरव्यू में दिए मर्डर की थ्योरी से इनकार किया है। उन्होंने कहा, ये बहुत गलत है, कोई झगड़ा नहीं हुआ, कोई कहा सुनी नहीं हुई। पोस्टमार्टम रिपोर्ट में साफ लिखा है कि 98% ब्लॉकेज था। उन्होंने शुगर और डायनीज की दवाई ली थी। विकास मालू की पत्नी के दावे पर शशि कौशिक ने कहा, शायद हो सकता है वे अपने पति से अलग हो गई है, इसीलिए सोचा ये सब बोलकर सिंपैथी ले लूं, विकास मालू जी को फंसा लूं। वो ये सारी चीजें कैसे बोल रही है। सतीश कौशिक की मौत के पीछे पैसे का कोई लेन देन नहीं है। सानवी मालू ने अपने पति विकास मालू पर गंभीर आरोप लगाते हुए दिल्ली पुलिस को चिट्ठी लिखी। इसमें सतीश कौशिक की हत्या की आशंका जताई। सानवी के मुताबिक सतीश और विकास के बीच 15 करोड़ रुपए के उधार को लेकर झगड़ा चल रहा था, इसीलिए हो सकता है विकास ने सतीश को होली पार्टी के दिन गलत दवाइयां खिला दी हो ताकि पैसे ना देना पड़े। दिल्ली पुलिस ने सानवी के आरोपों की जांच शुरू कर दी है। पत्नी के इन गंभीर आरोपों पर विकास मालू ने इंस्टा पोस्ट के जरिए सफाई दी। पोस्ट में विकास मालू ने लिखा, सतीश जी पिछले 30 सालों से मेरे परिवार थे और दुनिया को खराब लाइट में दिखाने के लिए चंद मिनट भी नहीं लगे। मैं सोच भी नहीं सकता उस ट्रेजेडी के बारे में जो हमारी शानदार सेलिब्रेशन के बाद हुई। मैं अपनी चुप्पी तोड़ना चाहता हूं और कहना चाहता हूं कि एक ट्रेजेडी हमेशा अनजानी होती है और किसी का भी उस पर जोर नहीं होता। इसके साथ ही मैं मीडिया से अनुरोध करूंगा कि वे सभी भावनाओं का कद्र करें। हमारे सभी आने वाले सेलिब्रेशन में सतीश जी को मिस किया जाएगा। सतीश कौशिक की मौत के बाद परिवारों पर दुख का पहाड़ टूटा है। एक्टर की 11 साल की बेटी है जिसकी शादी का उन्होंने सपना देखा था। सतीश कौशिक के मैनेजर ने बताया था कि एक्टर अपनी बेटी के लिए जीना चाहते थे, लेकिन किस्मत को कुछ और ही मंजूर था। Bureau report, metro Mumbai.